पुद्ने में सदर्थाना पुलिस द्वारा गिरफतार अभिनेत्री पायल रोहद्गी को एसी जीएम नियायले में पेश किया गया जहां से उसको 24 दिसंबर तक के लिए नियायले द्वारा जेल भेज दिया गया हाला कि फैसला सुनने के बाद पायल नर्वस नसर आई पूरा मामला नहरू परिवार पर आपती जनिफ टिपने का वीडियो बन्या कर उसे सोशल साइट पर अप्लोड किया गया था इस पर जिवा कॉंग्रिस के प्रदेश सचेव चरमेश शर्मा दौरा सदर्थाने में आई टी एक्स सहेत मानहानी के मामले में एपफाई आड दर्स करवाई कई थी एस मामले में कई बार रोहिदगी को पुलिस दौरा नोटिस भी भीजवाए गये लेकिन उसने पुलिस की इस मामले में मदद नहीं की तो सदर्थाना पुलिस ने अभिनेतरी पायल रोहिदगी को गिरिफ्तार करते वे आज नयायाले में पेश किया गया जहां से उसको 24 दिसंबर ते के लिए चेल भेशिया गया जिनके परिवार उनकी पत्री के उपर जिस तरह से वैक्तिकत अरोप लगाए गए वो जो किताब है उस किताब पर ही गोवर्मेंट की तरफ से बेन लगाए गया हुए और इस तरह की सविदान में कोई ऐसा कोई प्राउदा नहीं है कि आदमी की वैक्तिकत सुतनतर का इस तक का महुल मनेगा कि राजनेताओं की वैक्तिकत दुरुप से किसी पर करकी चाहिए कोई भी पार्टियों को वैक्तिकत उसके उपर कोई टिका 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 करें